ध्यान शक्ति का परमान भिक्षु और चोर। एक चोर एक बौद्ध भिक्षु नागार्जुन के पास गया और कहा, मैं आपके तपस्वी जीवन से बहुत प्रभावित हूं और जीने को भी तैयार हूं, लेकिन मैं एक चोर हूं और मैं चोरी नहीं छोड़ सकता। नागार्जुन ने पूछा, आपको जाने के लिए किसने कहा? चोर ने कहा, मैं जब भी किसी साधु के पास जाता हूं तो वे मुझसे चोरी छोड़ने को कहते हैं, तभी मैं शुरू नहीं कर सकता हूं। नागार्जुन ने कहा, तब वे असली साधु नहीं हैं। सच्चाई यह है कि आप चोर बने रह सकते हैं और अपनी आध्यात्मिक यात्रा भी शुरू कर सकते हैं। यह सुनकर चोर बहुत खुश हुआ। नागार्जुन ने कहा, जब भी आप चोरी करते हैं तो बस एक बात याद रखें, बस उस समय होश में रहें, जागरूक रहें कि आप क्या कर रहे हैं। चोर मान गया। दो दिन बाद वह आया और बोला, तूने मुझे बड़ी मुसीबत में डाल दिया है। तूने कहा है कि चोरी करते समय होश में रहूं और अब जब होश में आ गया तो मैं किसी प्रकार की चोरी नहीं कर सकता। अब मैं चोर नहीं बनना चाहता, मैं आध्यात्मिक जीवन जीना चाहता हूं। कृपया मुझे अपना शिष्य स्वीकार करें। जब तक तुम जागरूक नहीं हो, सचेतन, तुम मूर्ख से ज्यादा नहीं हो।